Hi guys, welcome back with another blog. I hope आप सब ठीक होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज जैसे मेरे थंबनेल से आपको पता चल गया कि मैं पाँच साल के Work permit के बारे में बात करने वाली हूँ, जिसका मुद्दा जो है पार्लियामेंट में चल रहा है आजकल Canada में, राइट। तो आज इस वीडियो में मैं कंप्लीटली बताऊंगी कि ये, ये एक petition चल रही है बेसिकली, ठीक है, किसके लिए चल रही है, क्या चल रही है, पहले भी एक petition हुई थी, उसका क्या फायदा हुआ, अब ये क्यों चल रही है, किसको ये पाँच साल का Work permit जो है मिल सकता है और कैसे मिल सकता है। तो चलिए जी, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगी, फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं, लेट्स गो। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, चैनल पे नए आए हो चैनल को SUBSCRIBE, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर देना। अगर मेरे साथ अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हो, किसी चीज को लेकर डिस्कशन करना चाहते हो, उसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और उसका लिंक आपको मेरी instagram की बायो में भी मिल जाएगा। अब सबसे पहले बात करते हैं कि ये है क्या, मतलब पाँच साल का जो Work permit है अब उसका मुद्दा क्या चल रहा है। जैसे आप सबको पता है कि Canada में जब आप स्टडी करते हो, आपको अगर आपने दो साल की स्टडी करी है तो आपको तीन साल का Work permit मिलता है, राइट। और अगर आपने वही स्टडी एक साल की करी है तो आपको एक ही साल का Work permit मिलता है। तो अब पहले क्या होता था कि तीन साल का अगर Work permit मिल जाता था तो वो थोड़ा मतलब ठीक रहता था, इनफ रहता था कि आप पीआर ले लेते थे। समटाइम जैसे मेरे केस में मैंने एक ही साल में जो एक मेरा डेढ़ साल का भी Work permit बचा हुआ था जब मेरी पीआर हो गई थी, राइट। तो पहले हो जाता था, थोड़े रूल्स इजी थे, that was back in six, six years back, मतलब पाँच छह साल पहले की बात कर रही हूँ, राइट। अब रूल भी बहुत ज्यादा टफ हो गए हैं, express entry के स्कोर भी बहुत ज्यादा अप जा रहे हैं, तो बच्चों के लिए पीआर लेना, इवन कि जब बच्चे मूव भी कर जाते हैं, जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं वो कहीं और मूव भी कर जाते हैं, तब भी थोड़ी दिक्कत या मुश्किल कह लो वो आ ही रही है। क्योंकि अगर मैं बात करूं कि प्रिंस एडवर्ड आइलैंड की जैसे, या फिर Atlantic, not particularly Prince Edward Island, Atlantic provinces जितनी भी हैं, पहले उनके रूल्स सबसे इजी रहते थे, मतलब सारी बाकी प्रोविंसेस से थोड़े से इजी रहते थे, वहां पे जाके आपको इजीली पीआर मिल जाती थी। अब अगर आज की मैं बात करूं अटलांटिक प्रोविंसेस में सबसे ज्यादा, मतलब मुझे लगता है कि ओंटारियो जैसे ही रूल हो रखे हैं बिल्कुल। ऑब्वियसली पीएनपी प्रोग्राम्स तो हैं, बट उनकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं, मतलब मुझ-, मैं खुद शॉक होती हूँ कभी-कभी कि इतनी ज्यादा रिक्वायरमेंट, मतलब जैसी ओंटारियो में है उतनी ही ज्यादा रखी हुई है ऑलमोस्ट, राइट। तो कहने का मतलब, अ, बॉटम लाइन इज दैट कि आजकल जो है पीआर लेना तीन साल में भी मुश्किल ही हो रहा है, एक साल का तो आप भूल ही जाओ। मतलब कई प्रोग्राम होते हैं ऐसे जो सिक्स मंथ के बाद जिसमें आप पीएनपी लगा सकते हो, बट एज आई सेड कि ऑब्वियसली उसमें कई बार रिस्क रहता है। अभी एम्प्लॉयर उसमें क्या रहता है, कई जो सिक्स मंथ वाले, जैसे मैं आपको प्रोग्राम बता रही हूँ, कि सिक्स मंथ वाले जैसे प्रोग्राम होते हैं उसमें कई बार आपकी एम्प्लॉयर आपको निकाल देता है, जहाँ एम्प्लॉयर के साथ आपकी बनती नहीं है, तो वो सिक्स मंथ काम मतलब एक ही एम्प्लॉयर के साथ होना चाहिए, तो वो फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत क्रिएट होती है। अब कई प्रोविंसेस ने ये भी कर दिया कि आपका चार या छः महीने का Work permit बचा हुआ होना चाहिए, तो मतलब स्पेयर जो टाइम हम बोल, बोल सकते हैं वो आपके पास बिल्कुल भी नहीं बचता, ठीक है। तो मतलब मुश्किल हो जाता है पीआर लेना इतने कम समय में। उसी को देखते हुए ये अभी चल रही है petition जिसका नाम है Pgwp 52, जिसमें क्या है, जिसमें ये है कि स्टूडेंट को जो है, अगर कोई स्टूडेंट दो साल का, का स्टडी करता है तो उनको पाँच साल का Work permit मिले, और जो कोई स्टूडेंट एक साल की स्टडी करता है उनको दो साल का Work permit मिले, ताकि उनको थोड़ा सा टाइम मिल जाए, ठीक है, थोड़ा पीआर लेने के लिए ऑब्वियसली, क्योंकि आजकल Canada में इतना ज्यादा रिसेशन आया हुआ है, कई बच्चों के पास तो जॉब्स ही नहीं है, एक्सपीरियंस लेना तो बहुत दूर की बात है। उन्हीं चीजों को देखते हुए ये जो मुद्दा petition का है वो चल रहा है। अब जो पहले, जैसे मैंने बोला, पहले भी petition हो रही थी, वो पहले petition किस चीज के लिए हो रही थी, क्योंकि Canada में कह लो या कहीं भी कह लो, petition जो होती है वो पार्लियामेंट में ऐसे ही नहीं पहुंच जाती कि मतलब आपने बस पार्लियामेंट में डाल दी एप्लीकेशन, ऐसे नहीं पहुंचती। पहले आपको एक petition साइन करवानी पड़ती है जो शो करती है कि कितने ज्यादा लोग इस चीज को देखना चाहते हैं, मतलब कितने ज्यादा चीज इस चीज में इंटरेस्टेड है कि हाँ ये चीज होनी चाहिए। पहले जो petition साइन हुई थी वो इसी के लिए हुई थी कि वो देखना चाहते थे कि जितने ज्यादा लोग साइन करेंगे फिर ये petition जो है हम पार्लियामेंट में लेके जा सकते हैं कि ये देखो इतने सारे लोग जो हैं वो इंटरेस्टेड हैं इस चीज के लिए, तो हम ये मुद्दा गवर्नमेंट तक पहुंचाना चाहते हैं, ताकि पार्लियामेंट तक पहुंचाना चाहते हैं। अब दूसरा जो हार्डशिप आई थी, मतलब आनी ही थी, कि पार्लियामेंट में ऐसे कोई मुद्दा लेके जाने के लिए आपका कोई बंदा होना चाहिए जो पार्लियामेंट में अंदर काम करता हो, मतलब पार्लियामेंट में हो जो बंदा, ठीक है। तो जिस चीज को सपोर्ट किया है हमारे एमपी रूबी सहोता जी ने, उन्होंने इस petition को जो है पार्लियामेंट में डाला है, वो पार्लियामेंट में ये मुद्दा लेके गए हैं। अब अच्छी बात ये है कि ये मुद्दा पार्लियामेंट में है और ये जो पार्लियामेंट की मेन वेबसाइट पे है ना उस पे आ रहा है। गुड थिंग इज दैट, क्योंकि जो भी चीज पार्लियामेंट की main website house of common की वेबसाइट पे आ जाती है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट उनके लिए हो जाती है, क्योंकि उनको उसको देखना ही देखना होता है, राइट। तो ये अच्छी चीज है। तो आप लोग जितना ज्यादा इस चीज को सपोर्ट करोगे, जितना ज्यादा साइन करोगे, उतना ज्यादा आपके लिए अच्छा है। एक चीज मैं बता दूं आपको, अगर आप ये साइन जो है सिर्फ Canada में रहते हैं जो लोग वही कर सकते हैं, उनको ही साइन करने हैं। ये मैटर नहीं करता कि आप स्टूडेंट हो, पीआर हो, सिटीजन हो, Work permit पे हो या फिर विजिटर पे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। As long as you are in Canada आप इस petition को साइन कर सकते हो। अगर कोई बंदा मेरी ये वीडियो कहीं से और कंट्री से देख रहा है, यानी कि इंडिया या किसी भी कंट्री से, पाकिस्तान, दुबई, कहीं से भी आप देख रहे हो, अगर आपको कोई जानने वाले Canada में रहते हैं और अगर आप भी इस चीज को सपोर्ट करते हो कि हाँ पांच साल का Work permit मिलना चाहिए, तो डेफिनेटली आप ये वीडियो उनको सेंड करो ताकि वो लोग भी ये petition साइन कर सकें। मैंने ये खुद भी करी है। अब बहुत सारे लोग सोचेंगे कि मैंने, मैं क्या मैं बिलीव करती हूँ इस चीज़ में। पहले मैं नहीं करती थी, इसलिए मैंने पहले वीडियो भी नहीं डाली। जब पहली वाली petition आई थी तब मेरे दिल में ऐसा था, मतलब मुझे लगता है कि जो सारे मेरे टाइम पे पीआर हुए हैं, जहाँ जिनको नौ दस साल हो गए Canada आए हुए, जिन्होंने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करी है, ठीक है, अभी के स्टूडेंट भी स्ट्रगल कर रहे हैं, मैं ये नहीं कह रही कि अभी के स्टूडेंट स्ट्रगल नहीं कर रहे, जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं, राइट। तो जिन लोगों ने मतलब करी है उन लोगों को आप किसी को भी पूछ के देख लेना, मुझे लगता कि वो लोग चाहते थे पहले, अब का मुझे नहीं पता, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू चेंज हो चुका है। क्योंकि मैंने ऐसे सोचा, पहले मैं सोचती कि यार हमने भी तो ली है तीन साल में पीआर, राइट, अब तो ऐसा तो कुछ नहीं है कि तीन साल में नहीं हो सकती। बट जैसे मैं आपको सारे रूल्स बताती रहती हूँ, मैं पढ़ती रहती हूँ लेटेस्ट न्यूज़, तो मुझे अब की सिचुएशन बहुत ज़्यादा टफ लगती है पीआर लेने के लिए इन थ्री इयर्स। इसीलिए मैं भी इस चीज़ को सपोर्ट करती हूँ कि हाँ चलो पाँच नहीं तो मतलब Work permit हाँ थोड़ा और ज़्यादा मिल जाए तो बढ़िया है लोगों को पीआर में। कई लोगों की जैसे कई जो है ऑब्वियसली खुद ही टाइम वेस्ट करते हैं, उनका तो चलो अलग सिनेरियो है, बट कुछ ऐसे भी हैं जो पहले ही साल से मतलब स्ट्रगल करना शुरू कर देते हैं, जैसे ही उनको Work permit आता है वैसे ही वो किसी ना किसी प्रोविंस में मूव कर जाते हैं पीआर लेने के लिए, फिर भी उनका काम नहीं बनता तो फिर तो यार दुखता है दिल, राइट। तो फिर तो मुझे ऐसे लगा कि नहीं यार होनी चाहिए सपोर्ट, तो आप लोगों के लिए ही है ये। जितने ज्यादा बहुत स्टूडेंट है Canada में यार, जितने ज्यादा आप इस चीज को प्रमोट करोगे, जितनी ज्यादा petition साइन होगी, उतनी जल्दी और उतना ज्यादा आपका फायदा होगा। With that all, bye bye, take care, मिलते हैं अगले ब्लॉग में अगली वीडियो के साथ। लिंक सारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, वहां पे जाके आप साइन कर सकते हो। Bye bye.